ब्लाउज के किसी भी साइज या किसी भी डिजाइन के perfect armhole नापने और कट करने का ऐसा तरीका मैं बताने जा रहा हूं जो पूरे YouTube पर यह तरीका आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा, किसी भी चैनल पर यह तरीका नहीं मिलेगा। यह तरीका इतना परफेक्ट है, इतना सटीक है कि आप चाहे बिगनर्स हो या एडवांस लेवल का, सभी को काम आने वाला है। सबसे खास बात यह है कि बिना झंझट के आप पुराने ब्लाउज से मेजरमेंट निकालकर एक ही बार में और परफेक्ट नए कपड़े पर सेम मेजरमेंट आप छाप सकते हैं, डायरेक्ट छाप सकते हैं और छाप कर सेम और perfect armhole कट कर सकते हैं बिना झंझट के। इसमें आपको कोई भी झंझट नहीं लगेगा, कोई भी परेशानी नहीं होगी और एक बार जब यह तरीका अपना लेंगे तो आपको यह तरीका बार-बार काम आता रहेगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस फर्मा को बनाने के लिए आपके पास कोई भी एक पुराना ब्लाउज होना चाहिए, साइज कोई भी हो मैटर नहीं करता, डिजाइन कोई भी हो वो भी मैटर नहीं करता, सिर्फ वो परफेक्ट होना चाहिए ब्लाउज। परफेक्ट नहीं होगा तो आपका तरीका भी गलत हो जाएगा, इतना याद रखिए। एग्जाम्पल के लिए मैंने ये ब्लाउज लिया है और इसी ब्लाउज से मैं फर्मा तैयार करूंगा और उसी के सहारे हम किसी भी साइज की और किसी भी डिजाइन की armhole आसानी से कट कर सकते हैं। इस तरीके से हम एक पेपर ले लेंगे, आप कोई भी पेपर ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मोटा पेपर लेंगे तो आपका जो फर्मा है वो परफेक्ट बनेगा और काफी टाइम तक आप उसको यूज कर सकते हैं। पहले हम यहाँ पे एक सीधा लाइन ड्रॉ कर देते हैं और इसको कट करके निकाल देते हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इधर से 2.5 इंच पे ऐसे मार्क करना है और इधर से भी 2.5 इंच पे ऐसे मार्क कर लेना है। मैं ऐसा बना रहा हूं कि सभी साइज में आसानी से फिट हो जाए। इसको हम इस तरीके से निशान लगा देंगे। पहले आपने जो भी तरीके इस्तेमाल किए होंगे वो मुझे नहीं पता कौन सा तरीका इस्तेमाल किया है। अब इस ब्लाउज को हम ले लेंगे ऐसे, इस स्केल को हम ऐसे रख देते हैं। देखिए यहाँ पे कहाँ पे रखेंगे, armhole हमारा जहां खत्म हो रहा है दोनों साइड का, वहां पे रखना है आपको। तो मैं ऐसा करके रख देता हूं, ठीक है, ऐसे। उसके बाद आपको ये मेजरमेंट यहां से निकाल लेना है ऐसे करके। इसमें मेजरमेंट हमारा कितना आ रहा है देख लीजिए, 6.25 इंच। तो ये मेजरमेंट आपको ध्यान रख लेना है। उसके बाद यहां से आपको मेजरमेंट कर लेना है 6.25 इंच। आप इससे ज्यादा भी दूसरा साइज आएगा तो दूसरे साइज में भी रख सकते हैं। मैं आपको सिर्फ सिखा रहा हूं कि किस तरीके से आप फर्मा निकालेंगे और इससे मैं कट करके भी दिखाऊंगा armhole. तो ऐसे करके हम 6.25 पे निशान लगा देंगे और इसको इस तरीके से ले लेंगे। अब इस टेप को ऐसे रखिए और ऐसे करके एक निशान यहाँ पे दीजिए। लेकिन एक चीज ध्यान रखना है कि ये फर्मा आपको डीप नेक ब्लाउज रहेगा, उसमें सबसे सटीक काम करेगा और एक ही फर्मा से बैक और फ्रंट दोनों armhole कट जाएगा। अब यहाँ पे आपको हाफ इंच इस साइड माइनस करना है और ऐसे कर लेना है।
अगर आपके पास फ्रेंच कर्व स्केल है तो आप इसे आसानी से ऐसे रख के निशान लगा सकते हैं। अगर फ्रेंच कर्व नहीं है तो भी आप लगा दीजिए। ये जो मैं निशान लगाया हूं फ्रंट के हिसाब से है, बैक के हिसाब से नहीं है, ठीक है। तो ये वाला जो निशान है, यहां से आप पेन पकड़ने का एक तरीका सीखिए। ड्राइंग करने के लिए पेन कैसे पकड़ा जाता है, देखिए इतना थोड़ा सा थ्रेड लंबा होना चाहिए और इस तरीके से हाथ यहाँ पे रखिए और इस तरीके से देखिए ऐसे। तो जहां से आपको शेप देना है उसी के हिसाब से दूरी कर लेना है हाथ को और इस हिसाब से आप दे सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने पहले डॉट डॉट कर दिया और उसके बाद हम इसको परफेक्ट शेप दे देंगे, ठीक है। तो ये हमारा फ्रंट का भाग जो है हो गया। फ्रेंच कर्व है तो आप इसको ऐसे रखिए और इस तरीके से आसानी से निशान लगा दीजिए। देख लीजिए हमारा दोनों निशान सेम आया है, जगह पे आया है, कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया। अब ए वाले को थोड़ा सा ऐसे कर लीजिए। अब इस स्केल को ले लीजिए और इस तरीके से हम निशान लगा देंगे। ये सिर्फ चौड़ाई है इसका फर्मे का, आप अपने हिसाब से कम ज्यादा ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इसको इस साइड से भी हम ऐसे कर देंगे, इस तरीके से इसको मिला देंगे। तो आपको क्या करना है, अगला पॉइंट वो समझ लीजिएगा ध्यान से। इस स्केल को हम इस तरीके से रखेंगे। कोई भी आपको स्केल ले लेना है, जरूरी नहीं है कि यही स्केल लेना है, ऐसे ले लेना है। और यहाँ जो हमारा निशान है यहाँ पे आपको हाफ इंच वाले निशान होना चाहिए। उसके बाद इस तरीके से आप निशान लगाते जाइए। जितने भी हाफ इंच की मार्क है, हर हाफ इंच पे आपको मार्क कर देना है। इतना ही कीजिए, इतना काफी है, इससे ज्यादा जरूरत भी नहीं है। फिर इस साइड से भी सेम वही करना है, ठीक है। यहाँ पे मिला दिया हमने और थोड़ा सा छोड़कर, यानी यहां से हम लेंगे इसमें। अब इस निशान को, जितने भी हमारा निशान है, इस सभी को इस तरीके से हम लगा देंगे। समझिए एक ए स्केल बन रहा है, ये परफेक्ट बन चुका है। अब इसको हम काट लेंगे ऐसे करके। देखिए जो हमारा निशान इसमें लगा हुआ है ऐसे करके काट लेंगे।
ध्यान रखिएगा कि जब ये फर्मा कटिंग करे, बाहर की साइड टेढ़ा मेढ़ा होगा चलेगा, लेकिन अंदर की साइड जो है ये परफेक्ट रहना चाहिए। अब इसको हम यहाँ से इसको कट कर देंगे और यहाँ से इसको कट कर देंगे, इससे ज्यादा हमें चाहिए नहीं, समझ गए। तो ये हमारा स्केल बन गया है। अब इसके सहारे आप कट कैसे करेंगे armhole परफेक्ट, वो चीज समझ लीजिए। मैं ये वाला ले लेता हूँ और इसी पे आपको समझाऊंगा। रेंडम कोई भी मैं मेजरमेंट ले लेता हूँ, यहाँ पे इसको ऐसे निशान देंगे, जो भी हमारा ब्लाउज की लंबाई होगा वो हम ले लेंगे यहाँ पे। ये कोई भी आपका मेजरमेंट हो सकता है, मैं सिर्फ काटने का तरीका बताऊंगा कि कैसे आपको इससे काटना है। अब यहाँ पे एक निशान और दे देते हैं आई हुक पट्टी के लिए, क्योंकि फ्रंट का भाग हम बता रहे हैं। यहाँ पे हम 5.25, 5.5 पे ले लेते हैं निशान। जो भी आपका शोल्डर का मेजरमेंट करना है वो परफेक्ट आप कर लीजिएगा, ठीक है। इतना निशान हमने कर लिया। अब मैं नेक की चौड़ाई भी दे देता हूँ, सवा दो, सिक्स इंच और ढाई इंच। अब देखिए क्या करना है आपको, ये ब्लाउज लेना है। जो भी आपके पास पुराना ब्लाउज आया होगा मेजरमेंट निकालने के लिए, कोई भी आ सकता है, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी साइज हो, सिर्फ यही फर्मा लेना है आपको और इस तरीके से आपको रखना है। देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे जहां खत्म हो जाए यहाँ पे ऐसे कर लेना है और यहाँ पे ऐसे कर लेना है, ऐसे, ओके। और ऐसे करके ये हमारा थोड़ा सा उन्नीस बीस है तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐसा रखकर फर्मे को और यहाँ से गिन लेना है आपका कितना लाइन यहाँ पे आ रहा है, एक दो तीन चार पाँच छह, छठा लाइन आ रहा है, याद रखिएगा, एक दो तीन चार पाँच छह, छठे लाइन। और इधर से ऐसा रख लेना है और इधर से दो लाइन बच रहा है, एक दो अढ़ाई लाइन, तो अढ़ाई लाइन इधर से, ठीक है। अब इसमें ऐसे में बढ़ भी सकता है घट भी सकता है, लेकिन आपका ये जो राउंडिंग है और यहां से यहां तक का मेजरमेंट वो परफेक्ट निकल जाएगा। तो ऐसा ही हम रखेंगे कुछ, एक दो तीन चार पाँच छह, ऐसे रख देंगे यहाँ पे, देखिए, ठीक है। इस तरीके से इसको रखेंगे हम यहाँ पे और इसको ऐसे करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो भी हमारा चेस्ट का मार्किंग होगा वो हम ले लेंगे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आएगा, समझ गया। उसके बाद जो हमारा मार्जिन लेना है वो हम ले लेंगे और यहाँ पे कमर जितना लेना है वो ले लेंगे। इसी तरीके से आपको रखना है, लाइन मिला लेना है इस तरीके से यहाँ पे, और ये लाइन यहाँ से मिलाना है और ऐसे करके निशान लगा दीजिए आप, ठीक है। देखिए ये आपका परफेक्ट armhole निकल गया। अब आपको मेजर करना है यहाँ से, देखिए ये आ रहा है। अब इसकी armhole में मेजरमेंट कर लेते हैं, तो आप जैसे मापते हो वैसे मापिए, मैं ऐसे रख के माप के दिखा रहा हूं आपको। देखिए 8.25 आया है और ये हमारा जो आया है यहाँ से ऐसे करके नाप लेते हैं, देखिए 8.5 तो ऑलमोस्ट बराबर है, यहाँ से हमारा मार्जिन चला जाएगा। मैं इस निशान पे इसलिए माप रहा हूं क्योंकि ये हमारा रेडी होगा और मैं इस ब्लाउज में जो माप रहा हूं वो रेडी armhole माप रहा हूं। इस हिसाब से हमारा ये परफेक्ट हो रहा है, ठीक है, इसमें कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से आप perfect armhole कट कर सकते हैं। अब बैक की armhole कट करने के लिए आपको इस स्केल को ऐसे रख दीजिए या यहां से आप एक इंच पौना इंच बाहर कर लीजिए और इस तरीके से रख के और कट कर लीजिए। तो ये हमारा बैक का हो जाएगा, ये हमारा फ्रंट का हो जाएगा। मैं एक बार कट करके दिखा देता हूं आपको। ये हमारा बैक का पार्ट हो गया, ये हमारा फ्रंट का हो गया। बैक का मैं यहाँ से काट देता हूँ। परफेक्ट आ गया या नहीं आया आप हमें कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। और इससे पहले आपने इस तरीके की वीडियो कौन से चैनल पे देखा था वो कमेंट जरूर कर दीजिएगा। तो इस तरीके से आप किसी भी साइज की इस पैटर्न और इस ब्लाउज की मदद से armhole की परफेक्ट कटिंग कर सकते हैं, चाहे साइज कोई भी हो।